आज हम राक बूत मनाते हैं और आज से चालिसा याने लेंड शुरू होता है जिस प्रकार हम आगमन काल में परमेशर के मुक्ति विधान हमारे प्रभु येसु क्रिस्ट के आगमन की तयारी करते हैं ठीक, उसी प्रकार इस चालेसा काल में हम उनके आगमन के असल मकसद की तयारी करते हैं। हमारे बीच में प्रबु येशु के मनुष्य रूप में आने का असली मकसद आखिर क्या था? हमें पिता के पास ले जाना, उनकी लिखित विधान से परे, उनकी इच्छा के अनुसार जीवन जीने की कला सिखाना। और हमारी मुक्ती और उधार के लिए युगों-युगों का एक विधान तहराना यहीं उनके आने का मकसद था। प्रबु येशु ने अपना यह मकसद क्रूज पर अपनी मृत्यू और तीसरे दिन पुनर जीवित होने के द्वारा पूरा किया। उनका यह बलिदान उस समय के विश्वासियों के लिए एक कर्स की अदायगी के रूप में था। हमारे लिए यह किस रूप में हैं? हमारे लिए यह अनंत काल तक चलने वाले बैंक बालेंस के रूप में हैं जिसें हम उन पर अपने अटूट विश्वास के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। आईए, पहले हम यह जाने कि चालिसा शब्द का अर्थ क्या है? चालिसा शब्द संख्या चालीस से आया है। यह संख्या काफी महत्वपून है। बाइबल के पुरानी विवस्थान में हम यह देखते हैं कि परमेशर ने इसराइली को चालेस वर्ष तक मरुभूमी में रखा। उन्हें ठीक उसी प्रकार तपाया और ठोका जिस प्रकार एक सुनार सोनी को निखारने के लिए करता है। इससे भी पहले नुह के समय में जब परमेशर ने जल प्रलै भेजा था तो उसकी अवदी भी चालेस दिन रात की थी। प्रभू येशु ने भी चालेस दिन रात तक उपुआस और परहेच किया। इन उधारनों से हम या निशकष निकाल सकते हैं कि परमेशर के द्वारा चालेस दिन, चालेस रात और चालेस वर्ष की अवदी एक शुद्धिकरण के समय के रूप में बार-बार प्रयुक्त की जाती जा रही है। इसे किसी बड़े और नए कारे के शुरुवात के पहले के तैयारी के काल के रूप में भी देखा जा सकता है। हम यहाँ उपवास, परहेज और अधिक से अधिक प्रातना करने की सीख पाते हैं। मिट्टि से रचे गए है उत्पत्तिग्रन 2 वाक्य संक्या 7 और हमें अन्ततह इसी में मिलना है हमारा इंसानी शरीर नश्वर है और यहं अन्ततह कमझोर होकर मृत्यू की और अग्रसर होता है हमारा शरीर जो मिट्टी से बना है अंततह इसी में मिल जाता है पर हमारी आत्मा जो अनश्वर है उसका परमेशर से मिलन होता है जैसे हिर्णी जल के लिए तरस्ती है ठीक उसी प्रकार हमारी आत्मा भी परमेशर से मिलने के लिए तरस्ती है और यही कारण है कि संसार की भोग विलास की कोई भी वस्तू हमें संतुष नहीं कर पाती क्यूंकि हमारी यह भूख और प्यास संसारिक नहीं है बलकि आत्मिक है और इसे केवल आत्मिक भोजन से ही तरप्त किया जा सकता है हमें परमेशर के मुख से निकली हुई जीवन की रोटी चाहिए ताकि हम अनन्त जीवन पा सके प्रभू हमसे यह कहता है कि जीवन की रोटी मैं हूँ मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ देख मैं तेरे रिदय के द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ यदि कोई मेरा शब्द सुन कर रिदय का द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूँगा और वह मेरे साथ पुराने समय में लोग जब शोक मनाते और पश्तावा करते थे तो टाट ओड़ कर राक लगाते थे और उप्वास करते थे नभी योना के गरंत में भी नीनवे के लोगों ने ऐसा ही किया था आज जो राक हम अपने माथे पे लगाते हैं और प्रातना उप्वास और परहेच के काल में प्रवेश करते हैं तो आईए हम परमेशर से प्रातना करें कि वे हमारे पापों को हम से उतना ही दूर कर दें, जितना पूरब की दूरी पश्शिम से हैं। स्त्रोत क्रंथ 103, वाक्य संख्या 12 चालिसा काल में प्रातना, उप्वास, परहेच के साथ एच्छिक दान का भी नियम है। सवाल ये है कि हम क्या दान करें। क्यूंकि हमारे पास जो कुछ भी है, वो तो परमेशर का ही दिया हुआ है। प्रभू चाहता है कि हम उन्हें अपना समय दे। तो आईए हम इस पवित्र काल में प्रभू के साथ संगती करें, उनके लिए समय निकालें। और अपने पापों से परहेच करते हुए प्रभू परमेशर के साथ आगे बढ़ते जाए। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमेन। चैसू